चेहरे के ऊपर झुर्रियाँ पड़ने लग गई हैं, fine lines दिखने लग गई हैं, चेहरे के ऊपर बिल्कुल भी कसावट नहीं है। आज का Face pack हमारे चेहरे से इन बढ़ती उम्र के लक्षणों को दूर रखने में हमारी हेल्प करेगा।
आज का Face pack हमारी स्किन के लचीलेपन को बनाए रखेगा, क्योंकि ये natural तरीके से हमारी स्किन के अंदर कोलेजन को बढ़ाता है। कोलेजन एक तरह का प्रोटीन है जिसके कारण हमारी स्किन लंबे समय तक यंग और जवां दिखाई देती है। जब हमारी स्किन के अंदर कोलेजन कम बनने लगता है तो हमारी स्किन बूढ़ी दिखने लगती है, क्योंकि हमारी स्किन लटकने लग जाती है, लूज़ होने लग जाती है। आज का Face pack हमारी स्किन को टाइट करके हमें यंग बनाए रखने में हमारी हेल्प करेगा और ये हमारी स्किन के टेक्सचर को इम्प्रूव करेगा, हमारी स्किन को सॉफ्ट, मुलायम और चमकदार बनाएगा। और अगर चेहरे के ऊपर दाग धब्बे हैं तो उनको लाइट करके हमारी स्किन को ब्राइट बनाए रखने में हमारी हेल्प करेगा। मेरी यूट्यूब फैमिली को मेरी तरफ से प्यार भरी नमस्ते। आप सभी का आपके अपने channel beauty with nature by SUNITA SAINI में बहुत बहुत स्वागत है। कैसे हो आप सब? मैं उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खुश होंगे। तो हम इस Face pack को कैसे बनाएंगे, कैसे लगाएंगे, हफ्ते में कितनी बार लगाएंगे, कितनी देर लगा कर रखेंगे, इसकी जानकारी ले लेते हैं हम अपनी वीडियो में।
Face pack बनाने के लिए सबसे पहले मैं ले रही हूँ आधा पका हुआ केला। इसको हम फोक की हेल्प से अच्छी तरह से गोद लेंगे। इसकी हमने एक पेस्ट तैयार करनी है। केला ढेरों एंटीऑक्सीडेंट से भरपूर होने के कारण ये हमारी स्किन के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। इसके इस्तेमाल से चेहरे पर जल्दी से झुर्रियाँ और fine lines नहीं आती। अब मैं इसमें ऐड करूँगी आधा चम्मच aloevera gel. Aloevera gel में भी 90% तक पानी होने के कारण ये हमारी स्किन को हाइड्रेट रखता है, मॉइस्चराइज रखता है, जिससे हमारे चेहरे के ऊपर जल्दी से झुर्रियाँ और fine lines नहीं आती। अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ एक capsule vitamin E. Vitamin E दाग धब्बों को दूर करता है, पिगमेंटेशन को लाइट करता है और हमारे चेहरे से बुढ़ापे के निशानों को दूर रखने में हमारी हेल्प करता है। अब हमने इसको अच्छे तरीके से मिक्स कर लेना है। अगर आपकी ऑयली स्किन है तो आप इसमें 4 से 5 बूंदे नींबू के रस की ऐड कर लीजिए, लेकिन अगर आपको सूट करता है तभी ऐड करना है आपने नींबू का रस, नहीं तो आप नींबू का रस को स्किप कर दीजिए। ठीक है जी। Face pack लगाने से पहले अपने फेस को अच्छे तरीके से साफ़ कर लेते हैं ताकि फेस के ऊपर जो भी धूल मिट्टी है वो निकल जाए और मेरे पोर्स अच्छे तरीके से खुल जाएं, ताकि जब मैं इसके ऊपर अपना Face pack लगाऊं तो मुझे मेरे Face pack के अच्छे रिजल्ट मिलें। मैं अपने फेस को साफ़ करने के लिए कच्चे दूध का इस्तेमाल कर रही हूँ। आप किसी भी चीज़ से अपने फेस को साफ़ कर लीजिए, चाहे अपने फेस वॉश से कर लीजिए, चाहे कच्चे दूध से कर लीजिए या गुलाब जल से कर लीजिए, जिसके लिए आप सूटेबल हो आप उसका इस्तेमाल करके अपने फेस को साफ़ कर लें।
ठीक है जी, ये ऐसा Face pack तैयार हुआ है फ्रेंड्स, इसको आप डेली लगाइए, कोई भी नुकसान नहीं होगा आपकी स्किन को। आपने इसको लगाने से पहले दो मिनट अपने चेहरे के ऊपर मसाज देनी है इसी Face pack से, ताकि ये Face pack आपकी स्किन के अंदर चला जाए अच्छे तरीके से। आपने बहुत लाइट हैंड से मसाज देनी है, हल्के हल्के सर्कुलर मोशन में आपने अपनी स्किन के ऊपर मसाज देनी है। दो मिनट मसाज देने के बाद आप इस Face pack को लगा लीजिए। ये Face pack थोड़ा गिरता है, अगर आपको लगे कि आपसे ये Face pack लगाया नहीं जाएगा, आपको इसको लगा के अनईजी फील होगा, इसको बांधने के लिए आप इसमें थोड़ा सा मसूर दाल का पाउडर डाल लीजिए या गेहूं का आटा डाल लीजिए। अगर आप चाहते हो तो आप बेसन भी ऐड कर सकते हो, जो आपकी स्किन को सूट करे आप वो इसमें ऐड कर लीजिए। मैं ऐसे ही लगाऊंगी क्योंकि मैंने इसको लगाकर लेट जाना है। इस Face pack में ढेरों एंटीऑक्सीडेंट हैं, anti aging के गुण हैं। अगर हम इसका इस्तेमाल छोटी उम्र से करना शुरू कर देंगे तो हमारे चेहरे के ऊपर रिंकल्स, fine lines बहुत देरी से आएंगी। ये Face pack मुहासों से भी लड़ता है, हमारे स्किन के ऊपर पिंपल्स लाने वाले बैक्टीरिया को मारने में भी हेल्प करता है। इसके इस्तेमाल से हमारे चेहरे के ऊपर एक्ने मुहासे भी कम होने लग जाएंगे। जब आप इस Face pack को रेगुलर अपने चेहरे के ऊपर लगाओगे तो आप देखोगे कि आपकी स्किन शाइन करने लग गई है, आपकी स्किन बहुत ही ज़्यादा ग्लोइंग होने लग गई है, क्योंकि ये Face pack हमारे स्किन को डीपली मॉइस्चराइज करता है, डीपली हाइड्रेट करता है, इसीलिए हमारी स्किन बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट और मुलायम भी बन जाती है। आप इस Face pack को लगाइए फ्रेंड्स, बहुत ही बढ़िया Face pack है। लेकिन आपने इस बात का ध्यान रखना है कि इस Face pack में डाले गए सारे इंग्रेडिएंट आपको सूट करते हों। अगर आपको इसमें से कोई चीज़ सूट नहीं करती तो प्लीज़ उसको स्किप कर दें या पैच टेस्ट करके देखें, उसके बाद ही आप Face pack का इस्तेमाल करें, तभी आपको इस Face pack के अच्छे बेनिफिट मिलेंगे। देखिए फ्रेंड्स, मेरा Face pack लग चुका है। अब मैं आपको 20 मिनट के बाद मिलती हूँ और आपको दिखाती हूँ इसका फाइनल रिज़ल्ट। देखिए 20 मिनट हो चुके हैं। अब मैं अपने फेस को साफ़ करके दिखाती हूँ। देखिए अब मैं अपने फेस को वॉश करके आती हूँ और आपको दिखाती हूँ इसका रिज़ल्ट। देखिए फ्रेंड्स, फेस वॉश करने के बाद स्किन बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट फील हो रही है, बहुत ही ज़्यादा मॉइस्चराइज फील हो रही है। लेकिन फिर भी आपने अपनी स्किन को मॉइस्चराइज़ करना है, जैसा कि मैं आपको हर बार बताती हूँ। मैं भी अपनी स्किन को मॉइस्चराइज़ कर रही हूँ। अपनी स्किन को मॉइस्चराइज़ करने के लिए मैं अपनी बनाई राइस क्रीम का इस्तेमाल कर रही हूँ। आप किसी भी चीज़ से अपनी स्किन को मॉइस्चराइज़ कीजिए, लेकिन फेस वॉश करने के बाद स्किन को मॉइस्चराइज़ करें ज़रूर। तो आप भी इस प्यारे से अमेजिंग से Face pack को बनाएं, इसके बेनिफिट्स उठाएं। तो फिर मिलेंगे हम अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।